नमस्कार, मैं Kajal Ugade from MNS news live. नक्सलियों ने सपा नेता की हत्या की, वाहनों को किया आग के हवाले। छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में मंगलवार और बुधवार की दरमियान रात में नक्सलियों ने समाजवादी पार्टी के एक नेता की नृशंस हत्या कर दी। हत्या के बाद नक्सलियों ने शव को बीच सड़क पर फेंक दिया और वहां सड़क निर्माण में लगे चार वाहनों को भी आग के हवाले कर दिया गया। हत्या की खबर लगने पर जब मृतक की पत्नी और भाई घटनास्थल पर पहुंचे तो नक्सलियों ने उन्हें शव नहीं ले जाने दिया। बीजापुर जिले में नक्सलियों ने सपा नेता संतोष पुनेम का मंगलवार की शाम अपहरण कर लिया था। रात के वक्त धारदार हथियार से उनकी नृशंस हत्या कर दी गई। बुधवार की सुबह मरीमला गांव के पास संतोष का शव बीच सड़क पर पड़ा मिला। संतोष और रवाना संतोष सपा के जिला उपाध्यक्ष थे। स्थानीय पुलिस की टीम ने वारदात स्थल की ओर रवाना हो गई। इससे पहले सपा नेता के शव को लेने पहुंची परिजनों को नक्सलियों ने बेघर लौटा दिया था। बीजापुर के पुलिस अध्यक्ष दिव्यांग पटेल ने वारदात की पुष्टि की है। नक्सलियों ने इस वारदात को इलमिडी थाना क्षेत्र के मरीमल्ला गांव के नजदीक अंजाम दिया था। बोनी पर एफआईआर दर्ज। फिल्म मेकर बोनी कपूर मुश्किल में फंस गए हैं। बोनी कपूर समेत तीन लोगों के खिलाफ जयपुर के प्रताप नगर थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई है। जगतपुरा स्थित रामनगरिया के निवासी प्रवीण श्याम तीनों के खिलाफ पुलिस ने केस दर्ज कराई है। उनका आरोप है कि बोनी कपूर ने सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग कराने के बहाने करोड़ों की ठगी की है। मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक शिकायतकर्ता प्रवीण श्याम शेट्टी और उनके दोस्त क्रिकेट लीग में 67 लाख रुपए का निवेश किया था। सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का आयोजन नहीं किया। प्रताप नगर थाना के एसएचओ संजय शर्मा का कहना है कि इस एफआईआर में धोखाधड़ी की कुल राशि डेढ़ करोड़ रुपए बताई गई है। प्रवीण श्याम शेट्टी ने पुलिस कंप्लेंट में बताया कि सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग के डायरेक्टर पवन जागीर ने 2018 में मिला था। उन्होंने दावा किया था कि जयपुर में सेलिब्रिटी लीग कराएंगे। वे कई बॉलीवुड एक्टर से संपर्क में थे। उसने ये भी बताया कि बोनी कपूर और मुस्तफा राज पार्टनर्स है। पवन जागीर ने दावा किया कि इस लीग में मेरा निवेश दोगुना होगा। पवन मुझे मुंबई ले गया और मुस्तफा राज से मेरी मुलाकात कराई। माँ बेटे पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज। बैंक में गिरवी रखे हुए प्लॉट पर प्रोजेक्ट शुरू करने के नाम पर एक व्यवसायी के साथ अट्ठासी लाख रुपए की धोखाधड़ी की गई। पुलिस ने धोखाधड़ी करने वाले मां बेटे के खिलाफ मामला दर्ज किया है। आरोपी मुंशी गली महर निवासी धनविजय अशोक आचार्य और सुधा अशोक आचार्य का समावेश है। मनीष नगर निवासी नितिन केदार की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया है। धनविजय और सुषमा ने अपना प्लॉट गिरवी रखकर एचडीएफसी बैंक से कर्ज लिया था। कर्ज की किस्तें भी दोनों नहीं भर रहे थे। प्लॉट गिरवी रखने की बात छुपाकर धनविजय ने नितिन के साथ उसी फ्लैट में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट शुरू करने की रजिस्टर एग्रीमेंट बनाया। MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से एमएनएस हिंदी ऐप download करें और इस channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।